ये Gandhi ji ki Shahadat की पचहत्तरवीं बरसी है। 30 जनवरी 1948 को उनको गोली लगी थी। मोटे तौर पर वो सांप्रदायिकता के तूफान में कूद गए थे गांधी जी और उसमें उनकी शहादत हुई। लेकिन हमें दिमाग में रखने की चीज़ है कि गांधी जी प्राइमरीली साम्राज्यवाद के खिलाफ संघर्ष करने के लिए जन्मे थे। तेईस साल की उम्र से उनकी के संघर्ष की शुरुआत हुई। रंगभेद के सवाल पर वो साम्राज्य से भिड़े, ब्रिटिश साम्राज्य से। और उसके बाद जब हिंदुस्तान लौट कर आए 1915 में, तो ब्रिटिश साम्राज्यवाद के खिलाफ जनता को जगाया उन्होंने, मिट्टी में जान पैदा की। मेरे पिताजी मजदूर तबके से आते थे, चौथी क्लास तक पढ़े थे। उनके उस्ताद अहमद पहलवान, वो भी बहुत कम पढ़े लिखे थे। हमारे गांव के धोबी, हमारे गांव के मोची, मुसलमान, इन सबको गांधी ने खड़ा किया। साम्राज्यवाद के खिलाफ पिछले 200 बरस में धरती पर ऐसा कोई शख्स नहीं पैदा हुआ जिसने जनता को खड़ा किया हो। पूरी व्यवस्था के खिलाफ साम्राज्यवाद के माने मोटे तौर पर जो हमारे आजकल के पढ़े लिखे लोग भूल गए हैं, समझने की ज़रूरत। साम्राज्यवाद के माने होता है एक देश के संसाधनों का, एक देश के श्रम का शोषण दूसरे मुल्क के व्यापारी तबके के की आमदनी बढ़ाने और उनकी सत्ता मजबूत करने के लिए हो, इसको साम्राज्यवाद कहते हैं। ये तो हमारे प्रधानमंत्री भी भूल गए हैं कि जब वो बात करते हैं पार्लियामेंट में कि हमें एक हज़ार साल की गुलामी से आज़ादी मिली, उनको गुलामी के अर्थ पता नहीं है। हमारे हिंदुस्तान का पढ़ा लिखा तबका इस बात को भूल चुका है कि गुलामी होती क्या है, और वो गुलामी बदकिस्मती से आज ख़त्म नहीं हुई है। गुलामी के माने है कि आम लोगों की मेहनत मशक्क़त, उनकी अपॉर्चुनिटीज़ का पे कब्जा मुट्ठी भर लोगों का हो जाए। मेहनत किसान करे, मजदूर करे, कारीगर करे, टीचर करे, छोटा कारोबारी करे, और फ़ायदा सिर्फ मुट्ठी भर लोगों को हो, और वो इनकी एकता को भी तोड़े, इनको सोशली ह्यूमिलिएट भी करें, उसको गुलामी कहते हैं। ऐसा दौर हमारे मुल्क में 190 बरस चला ब्रिटिश साम्राज्यवाद के ज़माने में। हम आज़ाद हो गए उन्नीस सौ सैंतालीस में, लेकिन वो जो संघर्ष हमारे अवाम ने किया, गांधी तो उनके नेता थे, एक सिंबल थे सत्य और अहिंसा के रास्ते पर लोगों को ले जाने के लिए। लेकिन वो जो संघर्ष हिंदुस्तान के आम लोगों ने किया, लाखों करोड़ों लोगों ने किया, जिस वक्त गांधी जी ने नमक सत्याग्रह में मुट्ठी भर नमक उठाया था दांडी पर जाके समंदर के तट पर, उस वक्त हिंदुस्तान के 50 लाख लोगों ने 5000 सभाओं में नमक कानून तोड़ा था और जानते थे कि हमारे सामने मिलिट्री और पुलिस है। कई जगह मिलिट्री ने गोली चलाई, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस में चलाई थी, तोपें लगी थी। तो खान अब्दुल गफ्फार खां के 250 लोग किस्सा ख्वानी एक गाँव में शहीद हो गए थे, भागे नहीं थे। गुजरात में धारासना में जब साल्ट वर्क्स कारखाने पर धरना देने के लिए गांधी जाने वाले थे, उनको गिरफ्तार कर लिया गया। तो उनके उन्होंने कहा था कि मेरे बाद लीड करेंगे अब्बास तैयब जी, उनको गिरफ्तार कर लिया गया। उसके बाद सरोजिनी नायडू ने लीड किया और लोगों पर जब लाठियां पड़ती थी तो लोग हाथ नहीं उठाते थे अपने डिफेंस में। हमारे हिंदुस्तान के पढ़े लिखे ज़मींदाराना सोच के लोगों के दिमाग में ये भूत पैदा हो चुका है कि बगैर हथियारों के आज़ादी नहीं मिलती। आपको समझने की ज़रूरत है कि हथियार तो निन्यानवे परसेंट टाइम पर लोगों का शोषण करने के लिए, लोगों को गुलाम बनाने के लिए इस्तेमाल होते हैं। और ये हथियार करने वाले ज़्यादा, मैं ये भी मानता हूँ कि एक परसेंट मौके पर उनका इस्तेमाल सच्चे काम के लिए भी होता है, जैसे कि हमारे अट्ठारह सौ सत्तावन में हिंदुस्तान के क्रांतिकारियों ने, और गांधी के दौर में भी चंद क्रांतिकारी थे, हालांकि उनका जनता से ज़्यादा समर्थन हासिल नहीं कर सके, उनका भी योगदान आज़ादी की लड़ाई में है। लेकिन आप उसकी आड़ में इस समंदर को ना भूल जाएं जो गांधी ने समंदर में तूफान खड़ा किया, आज़ादी का जज्बा पैदा किया और इसी का इंस्ट्रूमेंट बनाया इलीट क्लासेस ने, अंग्रेजों ने की तरफदारी के लिए कि भाई नफरत भड़काओ। पहले जाति के नाम पे हमारे मुल्क में हजारों बरस धर्म नफरत चली, लेकिन नई नफरत खड़ी हुई धर्म के नाम पर कि हिंदू अलग मुसलमान अलग, जबकि ये दोनों चीज़ें हमारे जिस्म पर लगे लेबल मात्र हैं। और गांधी भांप गया इस बात को, उसने शुरू में ही कह दिया था कि मेरी असली परीक्षा, असली इम्तिहान हिंदू मुस्लिम एकता के संदर्भ में होगा, क्योंकि इसी आधार पर हिंदुस्तान का साम्राज्यवाद या साम्राज्यवादी हुकूमत हिंदुस्तानी इलीट क्लासेस की मदद से हिंदुस्तान को कुचलना चाहती है। इसके संघर्ष के खिलाफ गांधी खड़ा हुआ, ऐसी शहादत मिसाल नहीं मिलेगी इंसानी तारीख में। गांधी किस चीज़ के लिए लड़ गया? और मैं चाहता हूं कि हमारे मुल्क के लोग आज पागल हो चुके हैं बड़ी तादाद में, ख़ासतौर से पढ़े लिखे और रईस लोग, ये आंखें खोलें। मैं गांधी के प्रति सम्मान व्यक्त करने की बात नहीं, सम्मान तो आप अल्लाह ताला का करें, भगवान का करें, वो ही काफ़ी है। लेकिन गांधी को पहचान तो ले, उससे घृणा के नाम पर आप हिंदुस्तान के अवाम से घृणा तो ना करें, हिंदुस्तान के अवाम की एकता को तो ना तोड़े। मैं चाहता हूं कि इस शहादत के वक्त हम आत्मनिरीक्षण करें ताकि हम अपना कद भी ऊंचा उठाएं, हम इंसान तो बने।
भले ही हम ऊपरी तौर पे खुशहाल हो गए हों, लेकिन हमारे अंदर अगर नफ़रत और प्रेजुडिसेस रहीं तो हम किसी काम के नहीं हैं। हमें जागने की ज़रूरत है। बहुत बहुत शुक्रिया।